नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि RO ARO का एग्ज़ाम जो है मोस्ट प्रोबेबली फरवरी के सेकंड वीक में कंडक्ट किया जाना है। आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि लगभग 10 से लेकर के 15 फरवरी के बीच में ये एग्ज़ाम आयोजित हो जाएगा। और आजकल आपने देखा होगा वैसे भी कुछ डेट्स जो है वो वायरल हो रही हैं, बहुत से लोग बता रहे हैं कि 11 फरवरी के आसपास RO ARO की जो परीक्षा है वो आयोजित होनी है। तो आप यहाँ से अगर सीधे शब्दों में समझेंगे तो आप जानते हैं कि लगभग 45 दिन का समय आप सभी लोगों के पास में बचा हुआ है। तो इस वीडियो में 10 मिनट में हम ये समझेंगे कि इन 45 दिनों में आपको किस तरीके से अपने टाइम का यूटिलाइजेशन करना है, कौन-कौन सी चीज़ों पर आपको ज़्यादा फोकस करना है ताकि हम जब प्रीलिम्स का रिजल्ट आए तो उसमें अपनी एक सीट जो है वो सिक्योर कर सकें। 10 मिनट में समझेंगे। इस तरह की वीडियो वैसे भी मैं जनरली बनाता नहीं हूँ। मैंने स्टार्टिंग में ही एक strategy वाली वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने सारी चीज़ें आपको बताई थी, बुक लिस्ट पहले ही बताई थी। अब यहाँ से इन 45 दिनों में आपको क्या सबसे ज़्यादा जो है ध्यान देना है, किन चीज़ों पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है, उस पर हम बेसिकली बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बिल्कुल एक ऑर्डर में क्रमबद्ध तरीके से चीज़ों को समझेंगे। तो यहाँ से आपको पता है कि जो RO का पेपर होता है प्रीलिम्स का, उसमें 140 क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपके जीएस के आते हैं और आपके 60 क्वेश्चंस जो होते हैं वो हिंदी वाले सेक्शन में पूछे जाते हैं। और आप जानते हैं कि अगर आपको प्रीलिम्स को क्रैक करना है तो आपको मिनिमम 135 से 40 के बीच में स्कोर करना ही होगा। हालांकि मेरा ये मानना है कि 135 तक भी आप पहुंच जाते हैं, 140 तो मतलब एक, एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि 200% सिक्योर जोन है, लेकिन आप कैसे भी करके 135 तक के टारगेट को अचीव करते हैं तो निश्चित रूप से आपका प्रीलिम्स निकलेगा। चाहे कितने भी जो स्टूडेंट हैं वो इस एग्जाम में बैठ रहे हैं, पेपर कैसा भी आ रहा है, कितने फॉर्म डले हैं, ये मैटर नहीं करता है, लेकिन अगर आप 135 तक पहुंच रहे हैं तो आप ये मान सकते हैं कि आप बिल्कुल सिक्योर जोन में हैं। तो इस पूरी strategy को जब मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ तो इसमें मैं एक चीज़ मान करके चलूँगा कि आप हिंदी में 50 से 55 स्कोर करेंगे ही करेंगे, तभी आप इस चीज़ को देखें, ठीक है। यानी हिंदी में हम ये मान करके चल रहे हैं कि आपको 50 से 55 के बीच में स्कोर करना ही करना है, क्योंकि हिंदी में बिना 50 से 55 का स्कोर किए ऐसा माना जा सकता है, ऐसा कहा जा सकता है कि प्रीलिम्स को क्रैक नहीं किया जा सकता, क्योंकि हिंदी में आप स्कोर अपना बढ़ा सकते हैं, जीएस में आप अपने स्कोर को इतना ज़्यादा ग्रो नहीं कर सकते। तो आप ये मान करके चलेंगे कि हिंदी में 50 से 55 आपको लाने ही लाने। अब जीएस की strategy क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हम पिचासी से 90 का स्कोर, जो 140 वाला पोर्शन आता है जीएस का, उसमें पिचासी से 90 तक कैसे पहुँचें और किन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करें ताकि हम अपना जो क्राइटेरिया है 135-40 का हिंदी मिला करके वहाँ तक पहुँच सकें, तो उसी के बारे में आज बेसिकली हम बात करेंगे। तो यहाँ पर कुछ जैसे आपको पता है सिलेबस आप सभी को पता होगा, तो सिलेबस में से कौन-कौन सी ऐसी कोर सब्जेक्ट हैं जहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुछ 3-4 सब्जेक्ट लिखी हैं, 3-4 पोर्शन हैं एग्जाम के, और यहाँ से मैं आपको बताते चलूँगा कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी है सबसे ज़्यादा इन 45 दिनों में, जिन चीज़ों पर आपको ध्यान देना है, कहाँ से पढ़नी है, किस तरीके से पढ़नी है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जब हम हिस्ट्री की बात करें तो आपको पता है हिस्ट्री के लगभग 20 प्रश्न के आसपास रहेंगे आपके पेपर में।
तो हिस्ट्री में से अब क्या पढ़ें? अब उसमें तो सीधे रूप में लिख दिया जाता है, बड़ा ब्रॉड सिलेबस होता है, उसमें सीधे रूप में ये लिख दिया जाता है भारत का इतिहास। अब भारत का इतिहास केवल इतिहास नहीं है, प्राचीन भारत हो गया, मध्यकालीन भारत हो गया, आधुनिक भारत हो गया, और आधुनिक भारत में भी स्पेशली एक जो टॉपिक है, एक पॉइंट है, वो निकाल करके सिलेबस में अलग दिखा दिया जाता है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। तो इतिहास का सिलेबस जो है वो अपने आप में बहुत बड़ा सिलेबस है। तो यहाँ से मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको सबसे ज़्यादा फोकस जो करना है वो मॉडर्न हिस्ट्री पे करना है, more focus on modern history. और मॉडर्न हिस्ट्री में से कौन सा पार्ट आपको सबसे ज़्यादा अच्छी तरीके से पढ़ना है, जिस पर ज़्यादा फोकस करना है, जिसका बार बार रिवाइज करना है, तो वो है आपका इंडियन नेशनल मूवमेंट वाला पार्ट, यानी भारतीय इतिहास में अठारह सौ पचासी से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक के बीच की जो समयावधि की घटनाएँ हैं उन पर आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है। बाकी बात रही एंशिएंट हिस्ट्री की और मेडिवल हिस्ट्री की, तो इसमें आपको सिर्फ सिलेक्टिव पढ़ना है। और अगर मैं और ज़्यादा इसको क्लियरली कहूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि लूसेंट टाइप की जो नॉलेज है या आपकी जो भी एक बेसिक बुक जीएस की आप जो यूज़ करते हैं उसमें जो दे रखा हो प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत का जो भी मटेरियल, उसको आप दो तीन बार अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, उसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, एक दो दिन में आप उसको निपटा देंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस जो आपको करना है वो मॉडर्न हिस्ट्री पे करना है, और मॉडर्न हिस्ट्री में भी इंडियन नेशनल मूवमेंट पर। अब इसको पढ़ना कहाँ से, मैं यहाँ पर एक चीज़ हमेशा कहना चाहूँगा, स्टार्टिंग से ही कहता चला आया हूँ, आपने जब इस एग्ज़ाम की तैयारी स्टार्ट करी होगी तो आपकी एक बुक लिस्ट होगी जो आपने निर्धारित करी होगी कि हमको ये सारी चीज़ें यहाँ से पढ़नी है। तो पहली चीज़ तो अपनी बुक लिस्ट को बदलना नहीं है। अब क्योंकि जैसे पेपर आएगा तो नई नई चीज़ें आएंगी मार्केट में, उनकी तरफ आपको डाइवर्ट नहीं होना है। तो अपना जो प्राइमरी रिसोर्स रखना है पढ़ने का, वो ये रखना है कि जो आपने बुक लिस्ट अब तक फॉलो की है पिछले पाँच छः महीने से, सात महीने से, आठ महीने से, या पिछले एक साल से आप जिन चीज़ों को पढ़ते चले आ रहे हैं, जिन सोर्सेज से पढ़ते चले आ रहे हैं, उन्हीं से आपको तैयारी करनी है, पहली चीज़ तो, ठीक है। लेकिन अगर आप में से ऐसे भी लड़के होंगे या ऐसे भी हमारे साथी होंगे जो पिछले एक दो महीने से जागृत हुए होंगे और पिछले एक दो महीने से ही उनके दिमाग में ये चीज़ें आई होंगी, चलो आरओ की तैयारी करते हैं, तो उनके लिए मैं बता देना चाह रहा हूँ कि जैसे एंशिएंट की बात करें, एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें, इसके अलावा मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें, तो मैंने इसी चैनल पर एंशिएंट हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री की पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है। एंशिएंट हिस्ट्री की जो वीडियो है थोड़ी सी पुरानी हो सकती हैं, लेकिन यहाँ पुराने से मतलब नहीं है, यहाँ पर मतलब है कि उन वीडियोज़ के अंदर है क्या, उस कंटेंट के अंदर है क्या। अगर आपको ठीक लगता है, क्योंकि मैं नहीं चाहूँगा कि आपका समय वेस्ट हो, आपका समय बर्बाद हो, तो कम समय में आप पूरी एंशिएंट हिस्ट्री को कवर कर सकते हैं, बहुत अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ में, बहुत अच्छे कॉन्टैक्ट के साथ में। और यहाँ पर जो कि मैं विशेष रूप से कह रहा था इंडियन नेशनल मूवमेंट की, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की, तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को मैंने छः वीडियोज़ में कवर किया हुआ है, इसकी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पर डाली हुई है। वीडियो देखना है तो देखो, नहीं देखना है तो एक काम करो, जो पीडीएफ मैंने इंडियन नेशनल मूवमेंट की पूरी की पूरी डाली हुई है उस पीडीएफ से सारी चीज़ों को रिवाइज़ कर लो। और मैं गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में इससे बाहर कोई प्रश्न जाएगा। और ये जो पीडीएफ है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की अठारह सौ पचासी से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक की, इसमें से आपको कम से कम दस क्वेश्चन मिलेंगे। इस बीस हिस्ट्री के पोर्शन में से कम से कम आठ से दस क्वेश्चन सिर्फ इसी पीडीएफ से आपको मिल जाएंगे। तरीके से कह सकते हैं उसको समझिएगा, अगर आपको सही लगता है और आपको लगता है कि चीज़ें यहाँ पर बेहतर तरीके से समझाई गई हैं, तभी आप अपना समय उसको दीजिएगा। मैं आपको यहाँ पर सिर्फ एडवाइस दे सकता हूँ। तो हिस्ट्री में मतलब मोटे मोटे तौर पर ये समझ लीजिए कि आपको सबसे ज़्यादा फोकस मॉडर्न हिस्ट्री पे करना है और मॉडर्न हिस्ट्री में भी थोड़ा सा ज़्यादा टाइम आपको देना है इंडियन नेशनल मूवमेंट वाले पोर्शन पर, बाकी एंशिएंट और मेडाइवल में सिलेक्टिव पढ़ना है, ठीक है।
इसके बाद में ज्योग्राफी की बात करेंगे तो यहाँ पर मैं ज्योग्राफी के साथ में लेकर के चल रहा हूँ इन्वायरमेंट, ठीक है। जो पर्यावरण वाला पोर्शन है वो कहीं ना कहीं ज्योग्राफी से रिलेटेड है। तो ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट के मिला करके इस पेपर में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो 25 से 30 हो सकते हैं, ठीक है। 25 मिनिमम क्वेश्चंस आपको ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट के मिला करके पूछे जाएंगे। इनकी संख्या 30 तक भी हो सकती है, तो आप एक मिनिमम लेकर के चलते हैं 25 क्वेश्चन। इन 25 क्वेश्चन पर आपको क्या करना है, आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है इंडियन ज्योग्राफी पे, ठीक है। भारतीय भूगोल पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है, भारतीय भूगोल से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाएंगे as compare to world geography. और इसको कवर कहाँ से करना है, इस चीज़ में, इन सारी चीज़ों में जो मैं आपको बता रहा हूँ, एक चीज़ बिल्कुल दिमाग में लेकर के ये चलना है कि आपको पी वाई क्यू तो छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो मैं उसको बार बार नहीं बोलूँगा। आपको ये पता होना चाहिए कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, चाहे RO ARO के हों, और हो सके तो आप यूपी पीसीएस के तीस सालों के पेपर भी लगा डालिए, क्योंकि RO ARO का एग्जाम है और RO ARO के एग्जाम के बाद में यूपी पीसीएस का भी एग्जाम होना है, तो बहुत ज़्यादा उसमें फ़र्क नहीं है, एक महीने बाद ही उसका पीसीएस का एग्जाम हो जाएगा। तो क्योंकि सिलेबस दोनों का एक ही है प्रीलिम्स का, तो एक ही चीज़ से आपकी दो टारगेट जो हैं वो आप कर सकते हैं, दोनों एग्जाम्स को टारगेट कर सकते हैं। तो RO ARO के प्रीवियस क्वेश्चन आपको लगाने लगाने हैं, अगर संभव हो सके, अगर आपके पास समय है, आप थोड़ा सा मेहनत करना जानते हैं, तो यूपी पीसीएस के पिछले तीस वर्षों के पेपर्स को भी आप बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए, उनको रिवाइज कर लीजिए। और यूपी पीसीएस के तीस सालों के जो पेपर हैं, एक्सप्लेन्ड पीडीएफ वीडियो के साथ में मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। पीडीएफ टेलीग्राम पर डेली का डेली शेयर करी जा रही है। तीस दिन का टारगेट मैं लेकर के चल रहा हूँ, पर डे एक पेपर की पीडीएफ बिल्कुल एक्सप्लेन्ड वे में, यानी पिछले वर्षों में कहाँ कहाँ किस किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए किसी पार्टिकुलर टॉपिक से, वो सारी की सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम पर साथ ही साथ शेयर करते चल रहा हूँ। अगर आपको वहाँ से हेल्प मिलती है तो देख सकते हैं, अन्यथा आप अपनी जो भी बुक लिस्ट है वो फॉलो करें, लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को नेगलेक्ट न करिएगा, ठीक है, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं इस पूरे उसमें, ठीक है। इसके बाद में तीसरी सब्जेक्ट आती है पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन। अगर हम दोनों एग्जाम्स में कंपेयर करें यूपीपीसीएस में और RO ARO में, तो यहाँ पर हमको ये देखने को मिलता है कि यूपीपीसीएस में पॉलिटी क्वेश्चंस थोड़े से ज़्यादा रहते हैं as compare to R O R O, ठीक है। यहाँ पे संख्या यानी पीसीएस में जब हम बात करते हैं तो संख्या पहुँच जाती है आपकी बीस प्लस पहुँच जाती है, कभी कभी चौबीस पच्चीस क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं पॉलिटी के। RO ARO में थोड़ा सा कम रहता है पॉलिटी का पोर्शन, मतलब पीसीएस से मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो यहाँ पर भी मिनिमम पंद्रह क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, पंद्रह से अठारह के बीच में क्वेश्चंस आएंगे आपके पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन के। पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन की भी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है और इस गारंटी के साथ में कि आपको जितने क्वेश्चंस इन दोनों एग्जाम्स में पूछे जाएंगे वो सारे के सारे उस प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, जिसको आप मैक्सिमम तीन से चार घंटे में या पाँच घंटे में अगर आप वन एक्स या one one point five X की स्पीड पे देखेंगे तो उसको आप मतलब एक दिन में आप आराम से रिवाइज़ कर सकते हैं पॉलिटी का। तो ये भी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, लेकिन इसके साथ साथ फिर भी मैं यही कहूँगा कि आप अगर बढ़िया तरीके से तैयारी करते चले आए हैं अब तक और आपकी जो बुक लिस्ट है वो आपने फॉलो करी है, आपकी कोई एक पार्टिकुलर बुक लिस्ट होगी जो आपने पहले ही बनाई होगी इस एग्ज़ाम की तैयारी से करने से पहले, तो वो सारी चीज़ें अगर आपने स्टार्टिंग से पढ़ी हैं तो आप उन्हीं को रिवाइज़ करिएगा। लेकिन अगर आप रिवीजन चाहते हैं कि यार मान के चलिए आप दो महीने से या पिछले तीन महीने से ही तैयारी करना स्टार्ट किए हैं, तो आप ये वाली जो प्लेलिस्ट पड़ी हुई है पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन की, जो कि मैंने 2023 के पीसीएस से पहले बनाई थी, और वो आगे के जितने भी एग्जाम होंगे चार पाँच साल छः साल, वो बिल्कुल एक तरह से कह सकते हैं उसी को अब ये मान सकते हैं कि वो रिलायबल होगी इन सभी एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप देख सकते हैं। एक दिन में आपका पॉलिटी का रिवीजन हो जाएगा अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे तीन सब्जेक्ट हो गई हमारी, एक आपका हिस्ट्री हो गया, एक आपका ज्योग्राफी इन्वायरमेंट हो गया और तीसरा आपका हो गया पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। आगे पूरा का पूरा ब्यौरा दे रखा है मैंने सारी चीज़ों का, कैसे आपको जीएस के जो एक निर्धारित क्राइटेरिया के इतने मार्क्स आपको चाहिए चाहिए वो कैसे आएंगे उसके बारे में मैं नीचे आपको बताऊंगा। यूपी स्पेशल की संख्या पंद्रह से बीस रहेगी। यूपी स्पेशल में पीवाईक्यू सबसे पहले, पीवाईक्यू जितनी सब्जेक्ट्स के नाम यहाँ पे मैं ले रहा हूँ पीवाईक्यू सबके लगाने हैं, ठीक है, उनको छोड़ना नहीं है। तो यूपी स्पेशल के पंद्रह से बीस क्वेश्चंस रहेंगे और हो सकता है ज़्यादा हो सकते हैं, अगर मैं करंट अफेयर्स और बजट या फिर इकोनॉमिक सर्वे यूपी का है उसको भी अगर मिला लूँ तो ज़्यादा भी संख्या हो सकती है, लेकिन फिर भी एक मिनिमम क्राइटेरिया लेकर के चल रहे हैं, पंद्रह से बीस क्वेश्चन यूपी स्पेशल के हंग रहेंगे। तो यूपी स्पेशल की मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। बाकी आपकी जो प्राइमरी सोर्स है उसको फॉलो करिए, पीवाईक्यू लगाइए, यूपी स्पेशल यहाँ से पढ़ लीजिए। करंट अफेयर्स को तो बिल्कुल भी नज़रअंदाज करना नहीं है, बीस से पच्चीस क्वेश्चन करंट अफेयर्स के देखने को मिलेंगे। दो मैगजीन फॉलो करिए, ज़्यादा चक्कर में पड़िए मत, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि मान के चलिए पच्चीस क्वेश्चंस अगर पेपर में आएंगे तो कोई भी ऐसा यूट्यूब पर चैनल नहीं है, कोई भी ऐसा टीचर नहीं है, ना कोई ऐसी अकेली मैगजीन बनी है जो आपके पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन आपको ला करके दे दे, और ना ही कोई कितना भी बड़ा विद्वान हो पच्चीस क्वेश्चन करंट अफेयर्स के आ रहे हैं तो पूरे पच्चीस के पच्चीस करके आ सकता है। तो क्या है ना कि हमको मैक्सिमम जो चीज़ें हैं वो कहाँ से मिल सकती हैं उस सोर्स पर जो है हमको जाना है, उस सोर्स को हमको फॉलो करना है। पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चंस को अगर बिल्कुल अचीव करने की कोशिश करेंगे तो नहीं हो पाएगा, ये असंभव चीज़ है। तो पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चंस आपको कहीं से नहीं मिलेंगे, लेकिन हमको ध्यान देना है कि मैक्सिमम चीज़ें कहाँ से आ सकती हैं। तो दो मैगजीन आपको पता ही होंगी जो कि सब फॉलो करते हैं, घटनासार और लास्ट टाइम पे जो एग्जाम से पहले घटना चक्र की आई दृष्टि वाली मैगजीन आती है। इन दो मैगजीन्स को अगर आप फॉलो करते हैं करंट अफेयर्स की मैक्सिमम चीज़ें यहाँ से कवर हो जाएंगी। क्योंकि घटनासार की अभी जो लास्ट वाला एडिशन है जो एग्जाम से पहले आता है, या फिर आई दृष्टि का लास्ट वाला एडिशन जो एग्जाम से पहले आता है वो अभी आया नहीं है और दिसंबर के बाद में ही आने की संभावना है। तो अभी अर्धवार्षिकी हैं इन किताबों की, जो दोनों मैगजीन मैं आपको बता रहा हूँ इनकी अर्धवार्षिकी मार्केट में है, जिसकी घटनासार वाली अर्धवार्षिकी को मैंने लगभग कंप्लीट करा दिया है और जैसे ही इनका जो फाइनल एडिशन आएगा उसको भी मैं यहाँ से आपको कंप्लीट कराऊंगा। तो यहाँ से सिर्फ ये दो मैगजीन फॉलो करिए, घटनासार, आई दृष्टि, ये दोनों को फॉलो कर लेते हैं। करंट अफेयर्स से जुड़ी हुई मैक्सिमम चीज़ें आपकी यहाँ से कवर हो जाएंगी। और रीजनिंग का जो पोर्शन आता है उसमें लगभग बारह, तेरह या चौदह का भी क्वेश्चन हो जाते हैं, तो ये आपके लिए बोनस की तरह काम करेगा। मैंने आपको दो तीन महीने पहले भी बताया था कि चाहे आप साइंस बैकग्राउंड से हैं या आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं, आपका मैथ कैसा है, आपकी रीजनिंग कैसी है, ये मैटर नहीं करता, आपको इस पर काम करना ही करना पड़ेगा। और दो तीन महीने पहले अगर मेरी बात किसी ने मानी होगी तो वो इस पर काम कर चुका होगा, क्योंकि ये दस क्वेश्चंस हैं और इनमें गलती की संभावना बहुत कम होती है। तो ये आपको करने ही करने हैं, इसके लिए आपको जो भी प्रयास करना पड़े वो आपको करना ही करना पड़ेगा। अगर आप इन दस क्वेश्चंस को छोड़ करके आ रहे हैं तो आपको यकीन नहीं होगा, आप ये मान करके चलेंगे आप लाखों लड़कों से पीछे हैं। अगर ये दस क्वेश्चन रीजनिंग के आपने अगर छोड़ दिए आरओ के एग्जाम में, तो आप ये मान करके चलिए आप लाखों बच्चों से पीछे चले गए, क्योंकि मैक्सिमम लड़के ऐसे होंगे जो इन दस क्वेश्चंस को छोड़ के नहीं आएंगे, ये करके ही आएंगे, ठीक है। और क्योंकि जीएस वाले पोर्शन में गलती की संभावना हो जाती है, गुंजाइश हो जाती है, हमको लगता है कि ये ऑप्शन इसका सही है, लेकिन कभी-कभी जब हम मैच करते हैं आंसर कीजिए तो हमें पता चलता है कि हमने क्वेश्चन को गलत कर दिया। लेकिन रीजनिंग या मैथ के जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें गलती की गुंजाइश बहुत कम होती है और ये कहीं ना कहीं एक तरह से बोनस मार्किंग होती है आपके लिए। अगर आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो दस के दस नंबर आपको ये मिलने ही मिलने हैं। तो इसको तो बिल्कुल छोड़ना नहीं है, रीजनिंग को करना ही करना है।
अब यहाँ से जितनी सब्जेक्ट मैंने बताई थी जिनके बारे में मैंने बताया आपको किस किस तरीके से कैसे कैसे करना है। अब यहाँ से एक एक आइडिया देखना कि किस तरीके से आपके नंबर आने वाले हैं। तो जैसे हिस्ट्री के हमने बीस क्वेश्चन यहाँ पे काउंट करे थे, ज्योग्राफी इन्वायरमेंट के हम बीस क्वेश्चन ही लेके चल रहे हैं, हमने पच्चीस तीस बोला था ऊपर, लेकिन हमने उसमें से बीस ही क्वेश्चन लिए हैं। पॉलिटी के मैंने पंद्रह से अठारह बताए थे आपको, लेकिन इसमें से मैं सिर्फ पंद्रह क्वेश्चन ले रहा हूँ। करंट अफेयर्स के मैंने आपको पच्चीस क्वेश्चन के आसपास बताए थे, लेकिन इसमें से मैं केवल बीस क्वेश्चन ले रहा हूँ, यूपी के पंद्रह क्वेश्चन ले रहा हूँ। तब इन सारी चीज़ों को हम ऐड करते हैं तो ये डेटा आपका आता है नब्बे क्वेश्चन, ठीक है। पेपर में आएंगे जीएस वाले में एक सौ चालीस क्वेश्चन, ठीक है। पेपर में जीएस वाले में एक सौ चालीस क्वेश्चन आएंगे। अब इन नब्बे क्वेश्चंस में से, क्योंकि मैं ये कह रहा हूँ कि इस पर ही आपको पैंतालीस दिन में सबसे ज़्यादा फोकस करना है, और ये सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे मैं हिस्ट्री की बात करूँ तो अगर आप वो वाली प्लेलिस्ट फॉलो करेंगे जो मैं आपको दे रहा हूँ तो एक दिन में हिस्ट्री खत्म करेंगे। ज्योग्राफी की बात करेंगे तो मैंने पूरी की पूरी एनसीईआरटी छः से बारह तक कवर कराई हुई है। छः से बारह तक आप कवर मत करिए, नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी की जो वीडियोज़ हैं एक दिन में आप पढ़ लेंगे उसको, उसको पढ़िए, सारे बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे। और पीसीएस या आरओ की मैं बात करूँ तो बहुत सारे डायरेक्टली क्वेश्चंस जो है एनसीईआरटी से पूछे जाते हैं, केवल ज्योग्राफी की बात कर रहा हूँ उसमें, हिस्ट्री की बात नहीं कर रहा हूँ एनसीईआरटी की, क्योंकि हिस्ट्री का कोई औचित्य नहीं है एनसीईआरटी पढ़ने का अगर आप आरओ का एग्जाम दे रहे हैं। लेकिन अगर आप ज्योग्राफी के एनसीईआरटी पढ़ करके आ रहे हैं तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस बिल्कुल लाइन टू लाइन मिलेंगे पेपर में, चाहे पीसीएस में देखें आप चाहे आरओ में देखें। बहुत अच्छा जो है कंटेंट एनसीईआरटी में दे रखा है, खास करके ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो। ज्योग्राफी की बात करूंगा, नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक की जो एनसीईआरटी ज्योग्राफी की वीडियोज़ हैं उनको देख डालिए, एक दिन में उसको आप खत्म कर देंगे, ठीक है। और एक दिन आपको मैक्सिमम पॉलिटी में लगेगा, तो पॉलिटी, ज्योग्राफी और हिस्ट्री अगर आप तीन दिन बिल्कुल लगातार बैठ गए दिमाग को कंसंट्रेट करके कि हमको ये तीनों सब्जेक्ट खत्म करनी है, तो तीन से चार दिन में आप इन तीनों सब्जेक्ट को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से आपकी मैक्सिमम चीज़ें कवर हो जाएंगी। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मैं फिर भी यही कह के चल रहा हूँ कि आपकी जो बुक लिस्ट है आप उसी को फॉलो करिए। लेकिन अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं तो इन तीन दिन में आप ये तीन चार सब्जेक्ट जो हैं बहुत अच्छी तरीके से कवर कर डालेंगे। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर के आपके नब्बे क्वेश्चन हो रहे हैं। तो जब मैं कह रहा हूँ कि पैंतालीस दिन आप सिर्फ इसी पर फोकस करेंगे और मैंने जो आपको सोर्सेज बताई हैं उसको फॉलो करेंगे, तो नब्बे में से, क्योंकि हम सिर्फ नब्बे वाले पोर्शन को ही टारगेट करके चल रहे हैं चालीस दिन, और मैं कह रहा हूँ कि इसके अलावा अगर हम कुछ भी नहीं पढ़ते हैं, मतलब जो भी बची हुई चीज़ें उनको हम बिल्कुल नहीं पढ़ रहे हैं, तो इन नब्बे क्वेश्चंस को अगर हम टारगेट करके चलते हैं तो और पैंतालीस दिन इन्हीं पर काम करते हैं, तो ये मतलब एक जाहिर सी बात है कि इसमें हम साठ पैंसठ क्वेश्चंस तक पहुंच सकते हैं। और नब्बे पैंतालीस दिन तक आप नब्बे नंबर पर फोकस कर रहे हैं और उसके बावजूद मैं यहाँ पर नंबर आपके दे रहा हूँ पैंसठ नंबर, ठीक है, यानी पैंसठ क्वेश्चंस आप करेंगे जब आप चालीस दिन इसी पर फोकस करेंगे। तो पैंसठ क्वेश्चंस जो हो गए, ठीक है। अब एक सौ चालीस क्वेश्चन थे पेपर में, इन नब्बे को निकाल करके बचे हुए क्वेश्चन आपके बचे पचास, ठीक है। अभी नब्बे नंबर यहाँ से हो गए, नब्बे नंबर में से पैंसठ क्वेश्चन आप करेंगे ही करेंगे जब आप चालीस दिन इन्हीं चीज़ों पर फोकस करेंगे। तो पैंसठ ये हो गए। रीजनिंग के दस नंबर में इसमें ऐड करके चल रहा हूँ क्योंकि उनको मैं छोड़ नहीं सकता, पर्सनली मैं तो नहीं छोड़ सकता, आप जैसा सोच रहे हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं इन दस नंबर को बिल्कुल नहीं छोड़ता।
तो पैंसठ और दस मिला करके पचहत्तर हो गए। अब ये दस लेस कर दीजिए पचास वाले में से, तो यहाँ पर क्वेश्चन कितने बचे, चालीस बचे। अब इन चालीस क्वेश्चन को आप बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं, या ये चालीस क्वेश्चन जहाँ से पूछे जाने उस पोर्शन पर अगर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं आज की डेट में, जब चालीस दिन बचे हैं एग्जाम में, तो मैं ये गारंटी से कह सकता हूँ, और इस बात को नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, दो सौ परसेंट मैं इस बात की जिम्मेदारी ले रहा हूँ कि इन चालीस क्वेश्चन में से दस से पंद्रह क्वेश्चन आप आराम से करेंगे। आप आज से बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं बाकी की चीज़ों को, जो चीज़ें मैंने बताई हैं इनको छोड़ करके आप बाकी का कोई भी कॉन्टेंट नहीं पढ़ रहे हैं, किसी भी सब्जेक्ट पर फोकस नहीं कर रहे हैं, तो इन चालीस में से मिनिमम दस क्वेश्चन तो आप करेंगे ही करेंगे। तीस क्वेश्चन आपसे न भी बने तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दस क्वेश्चन आपको ऐसे मिल जाएंगे पेपर में जिनको आप देखते ही टिक मार देंगे। तो यहाँ से देखेंगे तो हमारा ये जो पहुँच गया पचहत्तर था रीजनिंग मिला करके, और पचहत्तर में से दस इधर से या पंद्रह इधर से हम काउंट कर लेते हैं चालीस वाले पोर्शन में थे, तो हम उसी अपने टारगेट तक पहुंच जाएंगे। पचासी से नब्बे क्वेश्चंस के आप जो टारगेट लेकर के चल रहे थे हम स्टार्टिंग में कि जीएस में हमको इतना करना है, तो इस पचासी से नब्बे वाले टारगेट को हम अचीव कर लेंगे। और इसके साथ साथ क्योंकि इसमें मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हिंदी में आपको पचास पचपन स्कोर करने ही करना है, तो जब हिंदी में आप पचास पचपन स्कोर कर रहे हैं और जीएस में जिस तर, जो तरीका मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से आपको काम करना है, इस तरीके को आप फॉलो करके और ये पचासी नब्बे दर लाते हैं तो पचास इधर से हिंदी वाला काउंट करेंगे तो ऑटोमेटिक एक सौ पैंतीस एक सौ चालीस तक आप पहुँच जाएंगे। देखिए चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं, आप उनको कठिन बनाएं, सरल बनाएं या उसको कॉम्प्लेक्स बना दें, कैसे भी कर लें, लेकिन जब भी हम कोई एग्ज़ाम देते हैं तो हमको ये नहीं करना है कि उस एग्ज़ाम को बहुत बड़ा चढ़ा करके और उसको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बना देना है। ये अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हम किसी भी चीज़ को कैसे लेते हैं। ठीक है, सही strategy, सही रणनीति और अपने टाइम का सही तरीके से यूटिलाइजेशन अगर हम करते हैं तो सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। उसके लिए एक परफेक्ट strategy चाहिए, उसके लिए परफेक्ट रणनीति होनी चाहिए कि हमको काम कैसे करना है। एक रोड मैप हमारे सामने होना चाहिए, वही रोड मैप मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ इस तरीके को आप फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से आपका जो प्री है वो आराम से निकल जाएगा। और स्पेशल फोकस मैंने स्टार्टिंग में ही आपको कह दिया है कि तीस सालों के यूपीपीसीएस के पेपर अगर आपके पास समय हो, अगर आपने पहले से उसको कर रखा हो, आपके पास कोई भी बुक हो जिस बुक से आप उनको तैयार कर रहे हैं, तो उनको ज़रूर तैयार करना, पढ़ के जाना अच्छी तरीके से। अगर आपके पास कोई रिसोर्स नहीं है तीस सालों के पेपर का, तो इस चैनल पर मैं लगातार पर डे ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और पर डे आपको टेलीग्राम पर पीडीएफ भी उसका बिल्कुल एक्सप्लेन पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा रहा हूँ करा रहा हूँ, तो उसको आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद में जो कुछ स्पेशल टिप्स हैं अगर आप ये फॉलो करते हैं तो ज़रूरी रहेगा आपके लिए और ये आपके लिए काम की चीज़ें होंगी। पहली चीज़ तो अपने समय को यहाँ से आपको वेस्ट नहीं करना है, टाइम का सही तरीके से यूटिलाइजेशन करना है। इसके साथ साथ क्योंकि यूट्यूब एक तरह से हम कह सकते हैं हमारे लिए वरदान है तो अभिशाप भी हो सकता है अगर आप उस पर अपना टाइम ज़्यादा वेस्ट कर रहे हैं। तो यूट्यूब पर वही चीज़ देखनी है जो ज़रूरी है और आपके काम की है, यानी जहाँ जहाँ आपको समस्या आ रही है वो पार्टिकुलर टॉपिक यूट्यूब पर सर्च करिए और जहाँ आपकी जो क्वेरी है वो शांत हो जाए उसके बाद में यूट्यूब को साइड में रख दीजिए। यानी यूट्यूब का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, जो हमको काम का लग रहा है वही पढ़ना है, या हम जिन चीज़ों से पढ़ रहे हैं, जो सोर्सेज हम फॉलो कर रहे हैं, उसमें अगर हमको कोई चीज़ प्रॉब्लम दे रही है, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो उसको सिर्फ उसी चीज़ को जा करके वहाँ पर सर्च करना है। हज़ार वीडियो आपको मिल जाएंगे जो आपको ठीक लगे, जो आपको सही तरीके से समझा रहा है, उसकी वीडियो देखिए और शांत करिए काम को। ठीक है, ऐसा नहीं पूरे पूरे दिन आपको यूट्यूब पर बैठे रहना है, आपका अब तक जो आपने पढ़ा है उसको मैक्सिमम टाइम आपको रिवाइज़ करना है, उन्हीं चीज़ों को पढ़ना है। इसके साथ साथ आपने अपनी जो भी बुक लिस्ट स्टार्टिंग में बनाई हो उसे ज़रूर फॉलो करना है। उसके अलावा और मतलब बहुत ही रेयर कंडीशन ऐसी होनी चाहिए कि जब आप दूसरी सोर्स की तरफ जाएं।
आपका ध्यान मेन फोकस जो है वो उसी पर होना चाहिए जो बुक लिस्ट आप पिछले पाँच छः महीने से फॉलो करते चले आ रहे हैं। दूसरी चीज़ के यूट्यूब की जो मैराथन क्लासेस चलती हैं उनसे दूरी बनाए रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, ये आपका समय बर्बाद करेंगे, बाकी यहाँ से कुछ नहीं आना है, ठीक है। करंट अफेयर्स को लगातार रिवाइज करना है, ये एक ऐसी चीज़ है जिसको अक्सर करके हम नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन अगर आप आयोग की परीक्षा देने जा रहे हैं तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि बिना करंट अफेयर्स को तैयार किए कहीं ना कहीं हम अपने जो एक टारगेट लेकर के चलते हैं पचासी से नब्बे क्वेश्चन का, वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। तो करंट अफेयर्स को जितनी बार हो सके मैक्सिमम टाइम इनको रिवाइज करना है। इसके साथ साथ जो होगा वो भविष्य के गर्त में है, आप सभी जानते हैं। कम से कम अपना मोरल डाउन नहीं होने देना है और सोचते रहना है कि आप अपने टारगेट तक पहुंच गए हैं, मतलब अपना मोरल जो है आपको ऊपर उठा करके रखना है। ये नहीं कि हो नहीं पाएगा, अगर आप अभी से ये सोचेंगे कि हमारा हो नहीं पाएगा तो ये आप लिख करके रख लीजिए, आपका कभी नहीं होगा। तो आपको सोचना यही है कि हम जिस टारगेट को अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके लिए मेहनत कर रहे हैं, वो हम बन चुके हैं, ऐसी फीलिंग के साथ में आपको काम करना है। और लास्ट में चलते चलते एक बात कहना चाहूँगा, याद रखना है कि कोई भी एग्ज़ाम आपकी लाइफ से बड़ा हुआ नहीं है। No exam is greater than your life. तो अगर आप स्वस्थ हैं, ठीक हैं, ज़िंदा हैं, तो इस चीज़ का भगवान को शुक्रिया अदा कीजिए कि अगर आप नहीं भी होता है इन हाउ, क्योंकि आपको पता है कि जितनी वैकेंसी है सिलेक्ट उतने ही होंगे, चाहे दस लाख फॉर्म पड़े, पंद्रह लाख फॉर्म पड़े, बीस लाख फॉर्म पड़े, ये मैटर नहीं करता। कोई कितना भी श्रेष्ठ हो, लेकिन सिलेक्शन वही चार सौ, साढ़े चार सौ लोगों का होना है। जितनी वैकेंसी होंगी उतने ही लोग सिलेक्ट होंगे, बाकी के नहीं होंगे। तो अगर नहीं भी होता है अगर किसी कारणवश, तो बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि कोई भी परीक्षा आपके जीवन से बड़ी हुई नहीं होती है, ठीक है। आगे और भी मौके मिलेंगे, अगर आप काम करेंगे तो नियति आपको मौके देती रहेगी, आपकी डेस्टिनी आपको मौके देती रहेगी। अब मौक़ों को आपको पहचानना है, सही संकेत को पहचानना है, जो आपका जो लाइफ है आपको दे रही है, उन सही मौक़ों को पहचान करके उसके लिए काम करना है। तो अगर एग्जाम में सिलेक्शन हो जाता है अच्छी बात है, नहीं होता है तो फिर दोबारा से मेहनत करनी है, बिल्कुल भी मतलब डीमोटिवेट नहीं होना है, ठीक है। तो आपके लिए सभी के लिए बेस्ट विशेज़ हैं, ऑल द वेरी बेस्ट। और अगर आपको चीज़ें अच्छी लगती हैं तो इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।